हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है फैजल वसीम और आपका स्वागत है हमारे प्यारे से यूट्यूब चैनल Mpoly पर। तो बच्चों, आपने मशीन डिजाइन कंप्लीट हमारे चैनल से पढ़ लिया है, थ्योरी ऑफ मशीन पढ़ लिया है। अब एक और सब्जेक्ट था जो आपको बहुत ज्यादा परेशान कर रहा था, जिसका नाम है repair and maintenance of equipment. ठीक है, तो उपकरणों की मरम्मत एवं अनुरक्षण, ये जो आपका सब्जेक्ट है, बहुत बच्चे इसमें परेशान हो रहे थे, जिनको कंटेंट नहीं मिल पा रहा है, वीडियो लेक्चर्स नहीं मिल पा रहे हैं, नोट्स नहीं मिल पा रहे। तो अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आप अपने यूट्यूब चैनल Mpoly से ये सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं। इसके नोट्स आपको Mpoly के टेलीग्राम चैनल से मिल जाएंगे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपके कुछ जो जरूरी क्वेश्चंस होते हैं किसी भी सब्जेक्ट को लेकर के जब शुरू किया जाता है, तो वो मैं क्लियर कर देना चाहता हूं। सबसे बड़ा सवाल होता है कि सर इसको हिंदी में पढ़ाएंगे या इंग्लिश में पढ़ाएंगे। तो ये जो आपका सब्जेक्ट होगा बच्चों, ये हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा, बाइलिंगुअल चलेगा। हिंदी भी पढ़ाएंगे, साथ साथ इंग्लिश भी पढ़ाएंगे, दोनों ही लैंग्वेजेस में हम आपको ये जो है सब्जेक्ट पढ़ाने वाले हैं। तो बस आपको क्या करना है, लेक्चर्स को ओपन करना है, पूरा देख लेना है और नोट्स को टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना है। इतना आपने कर लिया तो आपका काम हो जाएगा, कहीं और से आपको रिपेयर एंड मेंटेनेंस पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब देखो, ये जो सब्जेक्ट है repair and maintenance of equipment, ये पढ़ाया क्यों जाता है? इसके ये जो सब्जेक्ट है ना, repair and maintenance of equipment, इसके अंदर इसका जवाब छुपा हुआ है। इसमें हमें बेसिकली ये पढ़ना है कि जो भी हमारे इक्विपमेंट्स होते हैं एक प्लांट के अंदर, एक वर्कशॉप के अंदर जितनी मशीन्स होती हैं, उनका मेंटेनेंस और उनका रिपेयर, ये सारी चीजें हमें इसमें पढ़नी होती है। अब उसमें सिर्फ इक्विपमेंट, सिर्फ मशीन ही नहीं आती, उसमें वर्कर्स भी आते हैं। वर्कर्स का इंश्योरेंस, उनकी सेफ्टी, सारी चीजें हमें इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़नी होती हैं। साथ साथ हम क्या पढ़ते हैं, साथ साथ हम पढ़ते हैं कि जब भी हम किसी वर्क, कोई भी प्लांट को डिजाइन करते हैं तो उस प्लांट के अंदर हम किसे रिपोर्ट करेंगे, कौन सा डिपार्टमेंट क्या काम कर रहा होगा, किस डिपार्टमेंट का क्या काम होगा और किस डिपार्टमेंट को हम रिपोर्ट करेंगे किस काम के लिए, वो सारी डिटेल हमें इस सब्जेक्ट के अंदर बड़े अच्छे से पढ़ाई जाती है। अब इसमें सेवन चैप्टर्स होंगे आपके, जो आपके syllabus में है, सात चैप्टर्स हैं। साथ में जो पहला चैप्टर है ये है आपका सब्जेक्ट इंट्रोडक्शन। तो जो हमारा repair maintenance and of repair and maintenance of equipment है, उसका जो इंट्रोडक्शन है, पूरा परिचय इस चैप्टर के अंदर बताया गया है। और ये चैप्टर मैं एक लेक्चर में खत्म करूंगा, जो इसके बाद आएगा आपका मोस्ट प्रोबेबली सुबह को ही अपलोड कर दिया जाएगा। ठीक है, अभी उसका एक डेमो, उसके कुछ नोट्स मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से मैंने नोट्स उसके बनाए हैं, जो आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएंगे। इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना है, आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए, वहां पे मैसेज करिए, मैं कोशिश करूंगा आपको रिप्लाई तुरंत करूंगा, ठीक है। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, ये सेकंड चैप्टर रहेगा आपका प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, जिसको हम बोलते हैं निवारण, निवारक अनुरक्षण, सेकंड चैप्टर रहेगा। थर्ड लेक्चर आपका आता है मेंटेनेंस स्टेज, ठीक है, अनुरक्षण चरण। तो मेंटेनेंस की जितनी स्टेजेस होती हैं सब हम थर्ड चैप्टर में पढ़ लेंगे। फोर्थ है आपका सीक्वेंस ऑफ मेंटेनेंस ऑपरेशन, अनुरक्षण क्रियाओं का क्रम। फिर उसके बाद फिफ्थ चैप्टर है आपका planning and scheduling of maintenance work, अनुरक्षण कार्य का नियोजन तथा शेड्यूलिंग। ये जो दो चैप्टर्स हैं लास्ट के, सिक्स्थ और सेवेंथ, ये चैप्टर्स ऐसे हैं जो नहीं मिल पाते एकदम से, ठीक है, और ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। ऑल्दो आपने चार पांच पांच चैप्टर भी बहुत अच्छे से पढ़ लिए तो आपको फेल तो कोई नहीं कर पाएगा, पास होने से कोई नहीं रोक पाएगा इस सब्जेक्ट के अंदर, क्योंकि थियोरेटिकल ही है ज्यादातर। ऐसा नहीं है कि आपको डेरिवेशंस कराएगा या फिर आपसे बहुत सारे न्यूमेरिकल्स कराएंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। थ्योरी है, लेकिन आपको थ्योरी इसकी लिखनी पॉइंट वाइज है, वो कैसे लिखी जाएगी अभी सब आपको बताऊंगा। उसके बाद आता है seventh coupling clutches and bearing, six chapter है गियर्स एंड ट्रांसमिशन, फिर सेवेंथ है कपलिंग क्लचेस एंड बियरिंग। तो ये सात के सात चैप्टर्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। कोशिश करूंगा 16 जनवरी को आपका एग्जाम है, उससे पहले मैं आपको इतना पढ़ा दूं कि आपको इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना आए। कम से कम मोस्ट इंपॉर्टेंट तो आपको पढ़ा दिया ही जाए, क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक रिपेयर एंड मेंटेनेंस की एबीसीडी भी नहीं पढ़ी है। वो सबसे ज्यादा परेशान है क्योंकि इसकी बुक्स आसानी से अवेलेबल नहीं है, इसके पीवाईक्यूज आसानी से अवेलेबल नहीं है, तो बच्चे बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं इस सब्जेक्ट को लेकर के। तो आपकी ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करने के लिए मैंने बोला था कि as a brother, as a elder brother, बड़ा भाई होने के नाते आप मुझे बताइएगा कोई भी प्रॉब्लम होगी। तो बहुत सारे बच्चों ने मुझे ये बताया कि आप सर रिपेयर एंड मेंटेनेंस को थोड़ा सा पढ़ाने की कोशिश करें या फिर उसको इतना हमें करा दें कि हमारे एग्जाम में हम फेल ना हो पाए। तो मैं सिस्टमेटिकली पढ़ाऊंगा, जितना भी पढ़ाऊंगा आपका सिस्टमेटिकली होगा, आपको उसमें से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप नहीं छोड़ेंगे, आपसे वो क्वेश्चन नहीं छूटेगा अगर जितना पढ़ा दिया उतना उसमें से आ गया तो। अब, अब बारी है सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की, जिसमें मैं आपको दिखाने वाला हूं कि मैंने जो आपके नोट्स बनाए हैं वो किस टाइप के बनाए हैं। आप लोग खुश हो जाएंगे देख करके, और जब ये टेलीग्राम पे आपको मिलेंगे तो आपको लगेगा आहा हा पक्की पकाई खिचड़ी मिल गई, अब तो बस पढ़ना है। और इतना काम आपको कर लेना है कि अब इसको पढ़ जरूर लीजिएगा बस, तो मेरी मेहनत जो मैंने की है वो वसूल हो जाएगी। तो ये यहां से आपका जो चैप्टर वन का पार्ट है वो स्टार्ट होता है। चैप्टर वन आपका यहां से शुरू हो जाता है, जिसमें मैंने देखिए सबसे पहले आपको प्लांट के बारे में बताऊंगा कि प्लांट क्या होता है। उसके बाद हम पढ़ेंगे प्लांट की मेंटेनेंस क्या होती है। तो ये हिंदी और इंग्लिश देखो दोनों चल रहा है साथ में, ऊपर हिंदी है नीचे इंग्लिश है, जिसको जो पढ़ना है पढ़ो, जिसको जो अच्छा लगता है वहां से समझो। अब ये देखो ऑब्जेक्टिव ऑफ प्लांट मेंटेनेंस, तो ऊपर हिंदी इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश, सारे पॉइंट्स हिंदी इंग्लिश में चलेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए ऐसे ही सारे नोट्स आपको बना दिए गए हैं। इंस्पेक्शन, जितनी भी ड्यूटीज फंक्शंस होते हैं, रोल्स एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं प्लांट मेंटेनेंस डिपार्टमेंट की, वो सारी ही पॉइंट्स वाइज मैंने आपको इसमें एक्सप्लेन किए हैं। तो आप एक एक करके पढ़ते जाएंगे, सिर्फ आपको लेक्चर देखना है और नोट्स को फॉलो कर लेना है। इतना अगर आपने कर लिया तो आपके repair and maintenance of equipment में बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे, ठीक है। तो आप में से जो भी चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please hit the subscribe button, subscribe button को दबाएं, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, वहां से आपको नोट्स मिल जाएंगे। नोटिफिकेशन बटन सबको ऑन करके रखना है, क्योंकि इतना टाइम नहीं है कि आपको पता चल रहा है कि 10 दिन पहले लेक्चर आ चुका है, मैं अब देख रहा हूं। नहीं, आपको नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखना है ताकि जैसे ही लेक्चर डले आप सबसे पहले लेक्चर को देखें और आपका जो चैप्टर है वो खत्म हो जाए। मैं इस तरीके से पढ़ाने की कोशिश करूंगा, आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आपको इसको लेक्चर को देखने के बाद कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ रिवाइज करना है एग्जाम से एक दिन पहले, दो दिन पहले और चले जाना है। तो 16 तारीख में आपका एग्जाम है, कोशिश करेंगे 14 तक आपको काफी जो है आरएम पढ़ा दिया जाए। तो बच्चों मिलते हैं अपने लेक्चर्स में, तब तक के लिए जय हिंद।